लास्ट एपिसोड के एंड में हमने देखा था कि जिन वापस अपने घर जाता है और वहां जाते ही वो देखता है कि उसके घर की हालत बहुत ज्यादा खराब होती है और टनाका बेड पर बिना कपड़ों के बेहोश पड़ी होती है, इसलिए वो जल्दी से जाकर उसे उठाता है और बोलता है, टनाका तुम ठीक तो हो? ये सुनकर टनाका को होश आता है और होश आते ही वो बोलती है, जिन क्या ये तुम हो? जिन बोलता है, हाँ मैं जिन हूँ। ये सुनकर टनाका जिन को गले लगा लेती है और बोलती है, जिन तुम कहाँ थे? तुम्हें पता है मैं कितना ज्यादा डर गई थी। और टनाका के बोलते ही कुगा को बाहर से कुछ आवाजें आती हैं, इसलिए वो बाहर देखने चला जाता है और बाहर जाते ही वो देखता है कि वो सभी गरीब ने हमारी जान बचाई है, इसलिए तुम्हारा शुक्रिया। और उन सब की आवाज सुनकर टनाका और जिन भी बाहर आ जाते हैं और जिन को देखकर गरीब आदमी बोलता है, हे जिन कैसे हो यार तुम तुम ठीक तो हो ना? कभी आओ यार हमारे घर पर, साथ में मिलकर डिनर करेंगे और अपनी गर्लफ्रेंड को भी लेते आना। ये सुनकर टनाका बहुत ज्यादा शर्माने लगती है और उसे देखकर जिन बोलता है, हे तुम शर्मा क्यों रही हो? टनाका बोलती है, क्योंकि उसने मुझे तुम्हारी गर्लफ्रेंड बोला। जिन बोलता है, तो इसमें शर्माने जैसा क्या है? तभी वहाँ बॉडीगार्ड आते हैं और बोलते हैं, ए कुगा, चेयरमैन ने तुम्हें बुलाया है बात करने के लिए। जिन और लड़की तुम, तुम्हें भी चेयरमैन ने बात करने के लिए बुलाया है। ये सुनकर वो तीनों चेयरमैन के पास चले जाते हैं और वहाँ जाते ही कुगा बोलता है, ग्रैंडपा आपको प्लेयर्स के बारे में सब कुछ पहले से पता था ना, और आप तो ये भी जानते थे ना कि जिन उन्हीं प्लेयर्स में से एक है। चेयरमैन बोलते हैं, कुगा अब तुम्हें इतना सब कुछ पता ही चल गया है तो मेरे पास कोई चारा नहीं बचा है तुम्हें सब कुछ बताने के सिवा। ये बोलकर वो कुगा को वो सारी बात बता देते हैं। वहीं दूसरी ओर हमें जिन और टनाका हॉस्पिटल में दिखाए जाते हैं और वहाँ जिन और हयामी टनाका को मैनिपुलेट करके ये मानने पर मजबूर कर देते हैं कि कल रात उसने जो भी देखा था वो सब भ्रम था। जिसके बाद अगले सीन में हमें बॉस और सेजी दिखाए जाते हैं। तभी सेजी बोलता है, बॉस आप जैसा सोच रहे हैं वैसा नहीं है, मैं वहाँ पर सिर्फ स्नो ब्रदर्स को रोकने गया था। बॉस बोलते हैं, तो फिर तुमने उन्हें रोका क्यों नहीं? सेजी बोलता है, क्योंकि मैं डर गया था और वैसे भी स्नो ब्रदर्स ने जो किया था उसके लिए उनका मरना ही सही था, उन्होंने इवॉल्व्स का रूल तोड़ा है। बॉस बोलते हैं, तो फिर क्या तुमने रेड जेट का फुल पोटेंशियल देखा? सेजी बोलता है, नहीं मैं नहीं देख पाया। वैसे मैं सोच रहा था कि आपको जेट का कंट्रोल मुझे दे देना चाहिए क्योंकि जेट हम में से ही एक है। बॉस बोलते नहीं मुझे ऐसा नहीं लगता है। जिसके बाद अगले सीन में हमें कुगा के पापा दिखाए जाते हैं जो हयामी से बोलते हैं, हयामी तुमने कुन्हा के दोस्त के साथ क्या किया? हयामी बोलता है, उसे ज्यादा चोट नहीं लगी थी इसलिए मैंने उसकी मेमोरी इरेज करके उसे घर भेज दिया। कुगा के पापा बोलते हैं, बहुत सही किया, पर मेन परेशानी तो ये अल्फा सूट है, आखिर में तुम्हें अल्फा जैसे सूट को बनवाने के लिए फंड कहाँ से मिला? हयामी बोलता है, मैंने प्रेसिडेंट फंड का यूज किया है उस सूट को बनवाने के लिए और मुझे लगता है कि मैंने फंड्स को सही काम के लिए यूज किया है क्योंकि अल्फा सूट अमागी कॉर्पोरेशन और कुगा के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद साबित होगा। कुगा के पापा बोलते हैं, तुम चाहे जो भी बोलो, तुमने मुझे बहुत ज्यादा निराश किया है, चुपचाप लाकर अल्फा का सारा डेटा मेरे हाथ में दो और हाँ अब से तुम मुझसे पूछे बिना कोई भी काम नहीं करोगे, समझे? तभी हयामी के बगल में बैठा आदमी बोलता है और बाहर चले जाते हैं और बाहर जाते ही वो आदमी बोलता है, हयामी कम से कम तुम मुझे तो अल्फा के बारे में बता ही सकते थे। हयामी बोलता है, नहीं मैं आपको नहीं बता सकता था क्योंकि आप प्रेसिडेंट के बहुत ज्यादा क्लोज हैं मिस्टर काबे, और आप तो जानते ही हैं अमागी कॉर्पोरेशन इस मुकाम पर पहुंच चुका है कि वो इस कंट्री का बैकबोन बन चुका है और इसी कॉर्पोरेशन जस्टिस के नाम से जाने। जिसके बाद अगले सीन में हमें कुन्हा दिखाई जाती है। तभी उसे होश आता है और होश आते ही वो बोलती है, मम्मी जिन कहाँ है। जिसके बाद कुगा भी हॉस्पिटल में आता है और कुगा को देखकर जिन बोलता है, हे क्या तुम्हें भी कोन्हा ने बुलाया है मिलने के लिए? कुगा बोलता है हाँ मुझे भी कोन्हा ने बुलाया है। हे जिन, वैसे ग्रैंडपा ने मुझे सब बता दिया है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि मैं और तुम पार्टनर बन जाएं और पार्टनर बन के उन सभी प्लेयर्स को मारे जैसा हम बचपन में बदमाशों के साथ किया करते थे। जिन बोलता है मुझे तुम्हारा पार्टनर बनने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। कुगा बोलता है तुम ऐसा क्यों बोल रहे हो, जरा इसे देखो। जिन बोलता है तुम पागल हो गए हो क्या, इसे अंदर रखो। कुगा बोलता है डरो मत, जरा इसे देखो, तुम्हारा फॉर्मेशन अमागी कॉर्पोरेशन के एक एनिमेशन पर बना है, कुछ पता है? और हाँ तुम दोनों उन मॉन्स्टर से ऐसे कैसे फाइट कर ले रहे थे जैसे कोई बड़ी बात ना हो। ये सुनकर कुगा कोन्हा को सब कुछ बताने वाला होता है, पर जिन उसे आधे में रोककर बोलता है कोन्हा हम तुम्हें क्या बताएं क्योंकि हमें खुद भी कुछ नहीं पता है, वो मॉन्स्टर कौन है, वो कहाँ से आए हैं। कोन्हा बोलती है अच्छा ऐसा है क्या, चलो कोई बात नहीं। और कोन्हा के बोलते ही कुगा जिन को बाहर ले जाकर बोलता है हे तुमने मुझे रोका क्यों कोन्हा को सब कुछ बताने से। जिन बोलता है आखिर में तुम कोन्हा को सब कुछ बताना क्यों चाहते हो? कुगा बोलता है ये हमारा फैमिली मैटर है, कोन्हा को जानने का हक बनता है। जिन बोलता है तुम समझ क्यों नहीं रहे हो, कोन्हा को ये सब बताना उसके जान को खतरे में डालने के बराबर होगा। तभी जिन को टनाका का फोन आता है जो उससे बोलती है जिन मैं हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो गई हूँ, प्लीज मुझे आकर पिकअप कर लो। जिन बोलता है वहीं रुको मैं आ रहा हूँ। ये बोलकर वो फोन काट देता है और कुगा से बोलता है ए मुझे जाना पड़ेगा। ये बोलकर जिन टनाका से मिलने चला जाता है और तभी आधे रास्ते में जिन को चेयरमैन मिलते हैं जो उससे बोलते हैं हे उस लड़की के ज्यादा क्लोज मत जाओ, मैंने तुमसे बोला है ना तुम्हारा किसी इंसान के क्लोज जाने का मतलब है उस इंसान के जान को खतरे में डालना। जिन बोलता है पर मैं उसे ऐसे ही तो नहीं छोड़ सकता हूँ ना। ये बोलकर वो टनाका से मिलने चला जाता है और उसे देखकर टनाका बोलती है ए जिन चलो घर चलते हैं। जिन बोलता है नहीं मुझे कहीं और जाना है और वैसे भी अब मुझे लगता है कि तुम्हें अपने घर चले जाना चाहिए, तुम्हारे पास घर तो है ना? टनाका बोलती है हाँ मेरे पास घर है पर मैं वहाँ नहीं जाना चाहती हूँ क्योंकि मुझे अपने पेरेंट्स से नफरत है। जिन बोलता है हे ऐसा मत बोलो, मुझे ऐसे लोग जरा सा भी पसंद नहीं आते हैं जो अपने फैमिली के बारे में ऐसा बोलते हैं। ये सुनकर टनाका बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है और उसे देखकर जिन बोलता है अच्छा ठीक है गुस्सा मत हो, अभी यहाँ से जाओ, मैं बाद में तुम्हें पिकअप कर लूंगा। टनाका बोलती है वादा करो तुम मुझे पिकअप करोगे। जिन बोलता है हाँ मैं तुमसे वादा करता हूँ। ये सुनकर टनाका बाहर चली जाती है और उसके वहाँ से जाने के बाद जिन भी बाहर जाता है तो बाहर उसे चेयरमैन और कुगा मिलते हैं। तभी कुगा बोलता है कि जिन मैं भी तुम्हारे बॉडी को मॉनिटर करना चाहता हूँ। चेयरमैन बोलते हैं हे बात करने का समय नहीं है, हमें चलना चाहिए। ये सुनकर कुगा और जिन कार में बैठ जाते हैं। जिसके बाद हमें लैब का सीन दिखाया जाता है जहाँ जिन पर एक्सपेरिमेंट हो रहे होते हैं। तभी कुगा बोलता है ग्रैंडपा क्या ये वही जगह है जहाँ पर जिन को बनाया गया था? चेयरमैन बोलते हैं नहीं ये वो जगह नहीं है, वो जगह तो तबाह हो गई। तभी साइंटिस्ट बोलता है चेयरमैन मैंने जिन की रिसेंट रिपोर्ट कामजाकी को भेजे थे, उसने रिस्पॉन्स किया है। तभी कुगा बोलता है ग्रैंडपा ये कामजाकी कौन है? ग्रैंडपा बोलते हैं कामजाकी वही इंसान है जिसने जिन को बनाया था और वो जिन को इंसानों की तरह पालना चाहता था, इसलिए वो जिन को लेकर यहाँ से भाग गया था और वो जिन को इंसान बनाने में लगभग कामयाब भी हो गया था क्योंकि दो साल पहले जब हम जिन को यहाँ लेकर आए थे वो ऑलमोस्ट इंसान बन चुका था। तभी कामजाकी का रिस्पॉन्स आता है हे क्या जिन वहाँ है? और अपने ग्रैंडपा की आवाज सुनकर जिन बोलता है हे ये क्या, ये तो मेरे ग्रैंडपा की आवाज थी, क्या वो जिंदा है? चेयरमैन जिन की बात का जवाब न देखकर कामजाकी से बोलते हैं, हाँ जिन यहाँ है। कामजाकी बोलता है, तो फिर उससे पूछो जेड को कंप्लीट करने के लिए किस चीज की जरूरत है। चेयरमैन बोलते हैं, कामजाकी तुम ये क्यों पूछ रहे हो, हम सब ने देखा कि जेड को कंप्लीट करने के लिए रिंग ऑफ एक्सपोजर की जरूरत पड़ती है, पर हाँ मैं इस बात से हैरान हूँ कि उस आदमी सेजी को जेड के बारे में हमसे ज्यादा कैसे पता। जिन बोलता है, हे ये सब बकवास बंद करो, पहले मुझे बताओ कि क्या ग्रैंडपा जिंदा है। तभी कामजाकी बोलता है, तुम्हें लग रहा है कि जेड को कंप्लीट करने के लिए रिंग ऑफ एक्सपोजर की जरूरत है, ऐसा नहीं है। जिन बोलता है, ग्रैंडपा आप कहाँ हैं, मुझे बताइए, मुझे आपसे मिलना है। ये बोलकर जिन चेयरमैन का गला पकड़ लेता है और बोलता है, ए मुझे बताओ क्या ग्रैंडपा जिंदा है, अगर वो जिंदा है तो कहाँ है। ये सुनकर चेयरमैन साइंटिस्ट को इशारा करते हैं और चेयरमैन के इशारे को देखकर साइंटिस्ट एक बटन प्रेस करता है और उस बटन के प्रेस होते ही सामने की दीवार खुल जाती है और उस दीवार के खुलते ही जिन, चेयरमैन और कुगा अंदर चले जाते हैं और उन्हें देखकर बॉडीगार्ड बोलता है कि चेयरमैन रिस्क ले रहे हैं, तुम्हें क्या लगता है कामजाकी को इस हालत में देखकर जिन शांत रह पाएगा? मुझे तो लगता है कि वो खुद को शांत नहीं रख पाएगा, इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि प्रिकॉशन के लिए हमें जिन के हार्ट को बांध देना चाहिए। साइंटिस्ट बोलता है, ऐसा करने की कोई जरूरत नहीं है, चेयरमैन को पता है वो क्या कर रहे हैं। वहीं दूसरी ओर चेयरमैन बोलते हैं, जिन देखो कामजाकी इस रूम के अंदर है। जिन बोलता है, तो फिर इंतजार किसका कर रहे हो, जल्दी से दरवाजा खोलो। ये सुनकर चेयरमैन दरवाजा खोल देते हैं और दरवाजा खोलते ही जिन बहुत ज्यादा हैरान हो जाता है और बोलता है, हे होता है। और चेयरमैन उसे रोककर बोलते हैं, जिन तुम अंदर नहीं जा सकते हो, इस रूम को एयर वॉल से प्रोटेक्ट किया गया है ताकि कोई बैक्टीरिया अंदर न जा पाए। कामजाकी का सिर्फ दिमाग जिंदा है जिसे हमने टेक्नोलॉजी से जिंदा रखा है और उसकी पूरी बॉडी मर चुकी है। हमने उसे जिंदा इसीलिए रखा है ताकि हम उसके नॉलेज का इस्तेमाल कर सकें। पर ऐसी हालत में भी कामजाकी ने खुद के विल को डेवलप कर लिया है और वो हमारी बात नहीं सुनता है, इसलिए तुम ही अपने भाषा में पूछो कि तुम्हें कंप्लीट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, क्योंकि कामजाकी तो हमें बताने से रहा। इसे कहो तुम्हें अपने चाहने वाले को बचाना है और बचाना तभी पॉसिबल हो पाएगा जब तुम्हारे पास पावर होगी और पावर तुम्हें तभी मिलेगी जब तुम्हारा जेट कंप्लीट हो जाएगा। इसलिए कामजाकी से पूछो कि तुम्हें कंप्लीट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा। और चेयरमैन की ये सारी बातें सुनकर कामजाकी रिस्टिस थोड़ा सा हैरान हो जाता है। वहीं दूसरी ओर जिन अपने ग्रैंडपा के चेहरे को पकड़ता है और उसे देखकर चेयरमैन बोलते हैं, जिन पागल हो गए हो क्या, क्या कर रहे हो, रुक जाओ। पर जिन चेयरमैन की बात न सुनकर कामजाकी के बॉडी में लगे सारे केबल्स को निकाल देता है, जिसकी वजह से कामजाकी पूरी तरह से मर जाता है। और उसके मरने के बाद जिन बोलता है, तुम लोगों ने मेरे ग्रैंडपा को बहुत तड़पा लिया, अब उन्हें चैन से मरने दो। और रही बात मुझे कंप्लीट करने की, वो मैं सेजी से पूछ लूंगा, वैसे भी सेजी को मेरे बारे में तुम सबसे ज्यादा पता है। ये बोलकर जिन वहाँ से चला जाता है और जिन के वहाँ से जाने के बाद कुगा बोलता है, ग्रैंडपा सच में आपने तो हैवानियत की हद पार कर दी। जिसके बाद जिन साइंटिस्ट के पास जाता है तो साइंटिस्ट उसे बोलता है, ए जिन क्या तुम अच्छे से खाना खा रहे हो, यही तुम्हारे ग्रैंडपा की आखिरी शब्द थे। ये सुनकर जिन रोने लगता है और बोलता है, हाँ दादाजी मैं खाना अच्छे से खा रहा हूँ। साइंटिस्ट बोलता है, कामजाकी ने इसके सिवा तुमसे ये भी पूछा है कि क्या तुम्हारे पास अभी भी वो रेड स्टोन है जो मैंने तुम्हें दिया था। जिन बोलता है, वो रेड स्टोन तो एक लॉकेट में था और वो लॉकेट मुझसे खो गया।
कुगा बोलता है नहीं वो खोया नहीं है, वो लॉकेट तो कोन्हा के पास है। ये बोलकर वो अपने मम्मी के पास फोन मिलाता है और बोलता है मम्मी आप कहाँ हैं? मम्मी बोलती है मैं अभी भी कोन्हा को हॉस्पिटल से घर लाई हूँ। कुगा बोलता है इसका मतलब कोन्हा आपके पास है, क्या आप उससे पूछ सकती हैं कि उसके पास जिन का वो लॉकेट है जो वो जिन को वापस करने वाली थी? मम्मी बोलती है कोन्हा तो अभी सो रही है, मैं उससे कल पूछ लूंगी। कुगा बोलता है नहीं कल तक बहुत ज्यादा देर हो जाएगी, रुकिए हम सब वहाँ आ रहे हैं। और उन दोनों के बीच की कन्वर्सेशन सेजी भी सुन रहा होता है। जिसके बाद हमें एक प्लेयर दिखाया जाता है जो खुद को इनविजिबल करके अमागी हाउस में घुस रहा होता है। और यहीं पर ये एपिसोड खत्म होता है। मैं आशा करता हूँ आपको मेरा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। और हाँ यार, ये एनिमे बहुत अच्छी है, इसलिए अमेज़न प्राइम पे जाकर एक बार इसे जरूर देख लीजिएगा।